हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल इन्फो ट्यूब में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप पेटियम से फोन पे में पैसा ट्रास्फर कर सकते हैं पेटियम की में से कैसे आप किसी का भी फोन पे के अंदर पैसा बेज सकते हैं या फिर आप अपने फोन पे के अंदर पैसा को बेज सकते हैं तो दोस्तों अगर आप भी जामना चाहते हैं पेटियम की में से फोन पे में पैसा कैसे बेजा जाता है तो दोस्तो आज आज आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना है वीडियो को पूरा देखना है तब ही जो आपको सबकु समझ में आने वाला है तो फिर न देर किस बात की चलिए अफ़रवर से इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तो पेटियम की मेल से फोन पे में पैसा भीजने के लिए पैसा ट्रास्फर करने के लिए सबसे पहले जो है आपको अपने मुबाइल फोन के अंदर पेटियम एप्लिकेशन को खोल लेना है और दोस्तो अगर आपने अव़िदीक वीडियो को लाइक किया हैं और इस कर देना है और फिर जो है आप जिस किसी के भी फोन पे में पैसा को भेजना चाहते हैं तो दोस्तों उसका UPI ID आपको ले लेना है दोस्तों अगर आपको मालूम नहीं यह फोन पे का UPI ID कैसे निकाला जाता है तो फिर यहां पर साइड में आपको एक वीडियो देखने को मिल जाओगा यहां पर जो है देख करके आप जो अपना फोन पे का UPI ID निकाल सकते हैं दोस्तों यहां पर मैंने अपने एक दो से UPI ID मांगा है तो यहां पर हमारा फोन पे का UPI ID यह रहा मैं इसको simply कोपी कर लेता हूं और उसका जो है simply आपको पेटियम में चले जाना है और य यहां पर अपने फोन पे UPI ID डाल जाना है और यहां पर UPI का आईटी डालने कवाद simply आपको प्रोसेस वाले बटन को दबा देना है दोस्तों यहां पर प्रोसेस वाले बटन को दबाते ही आप से पूछा जाएगा आप कितना रुप्या भेजना चाहते हैं तो हम यहां पर आपको दिखाने के लिए 10 रुप्या डाल देते हैं आपको जितना भी मन हो उतना रुप्या भेज सकते हैं उसका simply आपको पे वाले बटन को दबा देना है दोस्तों यहां पर आनेक बाद आपको बोला जाएगा अपना कोड डालने के लिए UPI पीन डालने के लिए आप इस प्रकार से तो फैन कुछ इस प्रकार से आप बड़ी आसानी से फोन पे में पैसा भेज सकते हैं पेटियम का दोस्तों अगर आपको आज की इस वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिजिए साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर ल यो में